सब्सक्राइब दोस्तों आप सभी का हमारी को नई वीडियो में दोस्तों आज चित्राक्स जोसी की डिमांड पर हम ये वीडियो लाए हैं चित्राक्स जोसी ने एक सवाल पुछा है कि WCAM सेरीज के लोकोमोटिव महरास्टा के बाहर क्यों नहीं ले जा जाते तो आइ इस वीडियो को शुरू करते हैं इस सवाल का जवाब जानने से पहले जरूरी है कि फिर से भारती रिल्विक एतिहास के कुछ पन्नों को उलट कर देखा जाए वैसे भारती रिल्विक के एतिहास पर एक डिटेल वीडियो मैंने बनाया है जिसे आप उपर आई बटन पर जाकर देख सकते हैं बात है 16 अपरील 1853 की जब देश को अपनी पहली पैसेंजर टेन मिली जिसने अपनी 34 किलमेटर्स की बोरी बंदर से ठाने तक की यातरा एक घंटे में पूरी की थी इन ट्रेन के इंजिन्स को चलाने के लिए लगातार कोईले को लोकोमोटिव के भटी में जोपना पड़ता था कुछ पुरानी फिल्मों में भी आपने ये सीन जरूर देखा होगा फिर समय आता है 3rd February 1925 का जब भारती रेल्वेज ने पहली बार DC ट्रेक्शन पर चलने वाली इलेक्रिक ट्रेन पॉंबे विक्टोरिया टर्मिनस से कुरला के बीच चलाई जिसे देश की अर्थ वस्ता को और लोगों को एक नई गती मिली पर फिर जल्द ही DC ट्रेक्शन से होने वाली खामिया सामने आने लगी थी DC करंट सप्लाई में ट्रंसफॉर्मर्स का सही से काम नहीं करना जिसकी वज़े से पावर सप्लाई को ऊपर या नीचे नहीं किया जा सकता था साथ इसमें वोल्टेज कम और करेंट की वैल्यू जादा होने की वज़े से इट्रेक्शन बहुत ही महगा था था क्योंकि ये डायरेट करंट थी इसे लंबी दूरी तक इसका सप्लाई बहुत मुस्किल था हर तीन से चार किलोमेटर पर सबस्टेशन बनाया जाते थे जो वोल्टेज को बूस्ट करते थे इन सभी प्राब्लम्स का सलुचन रेल्वेज को अल्टरनेट्व करंट के रूप में मिला 1925 से आजादी के पहले तक भारत के मातर 38 किलोमेटर के शेतर में ही डीसी लक्रिफिकेशन हो पाया था वो भी जिसमें ज्यादातर एरिया महरास्टा में आता था हलाकि इसके अलावा कोलकाता और चैन्नाई में भी डीसी ट्रेक्शन था पर यह बहुत व्यापक नहीं था चैन्नाई के असपास के एरिया में जो डीसी ट्रेक्शन इस्तेमाल पर था वो मीटर के इस्टेंस के लिए था कोलकाता और इसके आसपास के रिया में 3 केवी DC ट्रेक्शन का इस्तिमाल होता था इसी बीच भारती रेलवेज ने भी यूरोपियन ट्रायल्स और फ्रेंच रेलवेज की तर्दीह पर 1957 में भारत में 25 केवी AC एलेक्रिफिकेशन सस्टम को अडाप्ट कर लिया और 1960 में साउथ इस रेलवेज में राज खर्सवान से दोंगोवा पोसी तक स्रेक्शन को 25 केवी AC एलेक्रिफिकेशन कर दिया बहुत ही एकनॉमिकल और कॉस्ट एफेक्टी होने के कारण आज देश में लगभग 6,015 किलोमीटर तक 25 केवी AC एलेक्रिफिकेशन नेटवर्क है जिसमें मदरास बीच और तामरम भी शामिल हो गया है इदर महारास्टा के अधिकतर पार्ट्स में DC लेक्रिफिकेशन का काम पूरा हो चुका था और DC ट्रेक्शन के हिसाब से ही लोकोशेट को भी एक्रिप किया गया था ऐसे में देश की अर्थवस्था में आहम स्थान रखने वाले राज्य महारास्टा के रेलवेस को बार बार बातित करना देश के लिए नुक्सान दैक हो सकता था पर अब एक और समस्या भारती रेलवेस के सामने खड़ी थी AC ट्रेक्शन पर चलने वाले लोकोश वेस्टर रेलवे और सेंटर रेलवे के काफी एरियास में और DC ट्रेक्शन पर चलने वाले WCM लोकोश को महारास्टा के बाहर कैसे चलाया जाए मतलब AC ट्रैक्शन पर चलने वाले लोकोस महारास्टा के अंदर आ नहीं सकते थे और DC ट्रैक्शन पर चलने वाले लोकोस बाहर नहीं जा सकते थे फिर रेलवेस के काबिल इंजिनियरों ने WCAM लोकोमोटिव बनाए जिए दोनों ही ट्रैक्शन पर काम कर सकते थे जहां W का मतलब था Wide Gauge, C A का मतलब था DC और AC Traction दोनों पे चलने वाला M का मतलब था Mixed Freed के लिए यानि Goods और Passenger दोनों के लिए Modified इस लोकोमोटिव में दो पेंटोग्राफ में से एक पेंटोग्राफ AC Traction के लिए था और एक पेंटोग्राफ DC Traction पर चलने के लिए DC Traction पर काम करता था इसका मतलब अभी महरास्टा के बाहर भी जा सकते थे अगर AC Traction के लिए आगे वाला Pantograph इस्तेमाल में लिया जाता तो DC Traction के लिए पीछे वाला Pantograph इस्तेमाल में लिया जाता हलाकि इसमें दोन तरफ केविन बनी थी तो केविन 1 और केविन 2 से डिसाइड हो जाता था कि कौन सा DC Traction वाला Pantograph है और कौन सा AC Traction वाला Pantograph अब क्योंकि WCM Locos में AC Traction पर चलने वाला एक Pantograph लगा तो था जिस वज़े से इसको बाहर भी ले जा सकते थे पर फिर ऐसा क्यों नहीं हुआ कि भारती रेल्वेस इसे देश के बाकी कोनों तक ले जाएं मतलब आप किसी भी ट्रेन में नहीं देखेंगे कि आपको दिल्ली तक कोई ट्रेन WCAM Locos के साथ हॉल करती मिले जादस जादा नाकपूर, सिवा ग्राम और वेस्टन रेल्वेस के इलाखों में ही आपको WCM Locos या तो बैंकर लोकोमोटिव की तरह या प्रापर हॉलिंग लोकोमोटिव की तरह देखने मिलेंगे साथ ही चुकिए लोकोज वेस्टन और संटर लेल्वेस के लिए ही डिजाइन किये गए थे, इस सिचुएशन में इन लोकोज में आए खराबी या मेंटेनेंस से जुड़ी समस्या के लिए वापस इनके लोकोशट का लियान ही लाना पड़ेगा, जो काफी समस्या वाला है मतलब अगर लोकोमोटिव दिल्ली या कोलकाता के लिए गया होता और इसमें किसी तरह की समस्या आ जाती है तो इसको किसी भी पास के लोकोशट में रिपेर नहीं किया जा सकता, इनका रिपेर्मेंट उनी लोकोशट में हो सकता है जहां इनको रिपेर करने के लिए टूल् में नए है तो सबस्क्राइब जरूर से कर ले मैं जल्दी मिलता हूं में किसी और वीडियो के साथ तब तक के लिए दीज़े इजाज़ा जै हिंद जै भारा दोस्तों